हेलो वेल्कम बैक फ्रेंट्स इजी मैद के यूटूब चैनल में पुना एक बर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं और फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं इस्थानी भरती का जो केस लगा हुआ था आज उसका सुनवाई था क्या क्या हुआ है क्या केस हट चुका है क्य हटा नहीं है क्या खुसखबरी है क्या दुख भरी समचार है सभी के बारे हम बात करने वाले हैं तो सब को पता है कि आज है 23 है ना 9 2021 और आज इसका हीरिंग था उमीद था कि आज आखरी फैसला हो जाएगा सहायक सिक्षक और सिक्षक दोनों में से लेकिन एक बड़ी खु सहायक सिक्षक का ठीक है सहायक सिक्षक का जो लगभग 2000 पद है जिसमें आपका प्रयोक साला के पद सामिल है और सहायक सिक्षक के पद सामिल है जिसमें हिंदी इंग्रिस माधिम दोनों ठीक है ना तो लगभग 2000 पद पर अभी इस्टे है लेकिन खुसी की बात ये है कि वर चुका है तो दो समचार सायक सिक्षक अभी इसका नेक्स्ट हीरिंग डेट 11 नॉम्बर 2021 बताया जा रहा है यहां पर ठीक है और नॉम्बर में इसका सुनवाई होना है मतलब बहुत दिन बाद है समझ लेजी अभी मोटा मोटी 40-45 दिन बाद है ना सायक सिक्षक क्या सिक्षक में स्टे हट चुका है यह बात कंफर्म है और बहुत जल्दी इसकी सुनवाई होगी तो बस यही बात है और कोई बात नहीं है और वही कोई समचार होगा तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं ठीक है इसके अंदर की बात कई चीजें पता नहीं चलती है तो जो आप को पता हो सकती है तो मिलते हैं नेक्स फिर्ट तब तक लेजह जय जय जोहर बड़ी खुसकबरी की बात है यह कि वहार गत्तों के साथ ही अब निशीद होंकर जहां उनका पोस्टिंग दिया जागा वहाँ ज्वाइन कर पाएंगे विलते हैं नेक्स फिर्ट वीदिया मैं तब तक लिजय हिंज जय जोहार चैनल के साथ बने देगा सब्सक्राइब जरूर करें बेल का घंटत जरूर दबाएं